आज मैं बनाऊँगी भात। मैं एक डिब्बा चावल ली हूँ और इसको मैं धोने, पहले अच्छे से धो दे रही हूँ और इसे अच्छे से धो देने के बाद इसे बनाना है। तो देखिए मैं अब आधा तसली पानी इसमें डाल दी हूँ खदकने के लिए। ये खदक जाएगा तो जो चावल है हमारा जो धो कर रखे हैं उसको इसमें डाल देना है। तो ये देखिए चावल पानी खदक चुका है, गर्म हो चुका है। तो अब मैं इसमें चावल डाल रही हूँ। चावल को पूरी, पूरे चावल एक ही साथ डालकर और उसी समय चलाएँ, नीचे बैठने ना दे, मतलब कि तुरंत डालना है और तुरंत उसको चलाना है। और चलाकर मैं इसे ढक दे रही हूँ। एकदम हाई फ्लेम पर बनाना है। तो ये देखिए ये खदक रहा है। अभी देखिए अच्छे से खदकने लगा, एकदम उधियाने लगा है। तो फ्लेम को एकदम लो कर लेंगे और चावल का सीजने का इंतज़ार करेंगे। चावल जब सीज जाए तो उसको देखने के लिए पहले पानी में देखिए, वो फटा फटा सा लगेगा तो समझ आ जाएगा कि चावल सीज गया है। तो आप एक ही चावल को न देखिए कि है ना वो सीजा, उसको लेकर एक और उसको हाथ से पीस कर देखें तो लगेगा कि सीजा हुआ है, तो समझ जाइए पूरा चावल अच्छे से सीज गया। ऐसा ही एकदम पिसा जाएगा तो समझ जाइएगा चावल पिसा चुका है। तो एकदम अच्छे से पूरा चावल बन गया है, सीज गया है। तो अब मैं इसे पसा देती हूँ। मुझे आदत है कटोरी में बैलेंस करके पसाने के लिए, तो मैं ऐसा ही पसाती हूँ। ये देखिए भात हमारा तैयार है। इसे खाएं दाल और भुजिया के साथ। हमारा चावल एकदम अच्छे से हो चुका है रेडी। पूरा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।